अगले साल याने साल 2022 में देश के पाँच राज्यों में विधान सबा के चुनाव होने हैं और ऐसे में सबकी नजरे देश के सबसे बड़े राज उत्तर प्रदेश के विधान सबा चुनाव पर ठीकी हुई है सरफ जहां उत्तर प्रदेश में चुनावी रैलिया संबोधित की जा रही है चुनाव की तयारी जोर शोर से जारी है साथे साथ देश के प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी भी उत्तर प्रदेश का दोरा शुरू कर चुके हैं तो वहीं दूसरी तरफ बिहार की तमाम पाठियां तैयार है उत्तर प्रदेश के विधान सबा चुनाव में अपनी पैट बैठाने के लिए अपनी जगा बनाने के ऐसे में जद्यू के तरफ से ये ऐलान किया जा चुका है कि वो उत्तर प्रदेश का विधान सबाद चुनाओ लड़ेगी लेकिन अब एक बड़ा बयान केंद्रुस पात मंत्री और जद्यू के पूर्वरास्ट्रिय अध्याक्षर और सिपिस सिंग के तरफ से सामने आया है जहां पर उन्होंने इस बात को साफ करते हुए ऐलान किया है कि जद्यू उत्तर प्रदेश में गट बंधन में चुनाओ ल रहे हैं आर्सीप सेंग अपने इस नए बयान में और क्या कुछ घोशना हुई है उनके तरफ से आईए पहले आपको वो सुनवाते हैं अपने सुना कि आर्सीप सेंग न को साफ करते हैं कि जद्यू उत्तर प्रदेश में चुनाओ लड़ी की हालाकि उनके तरफ से यह साफ नहीं किया गया है कि चुनाओ कितनी सीटों पर लड़ा जाएगा साथे साथ RCP सिंग ने यह भी कहा है कि जद्यू कभी सीटों की मांग नहीं करती है ऐसे में आपसी विचार विमश के बाद सीटों का एलान कर दिया जाएगा लगातार ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि जद्यू भाजपा पर दबाव बना रही है उत्तर प्रदेश में गटबंधन के साथ चुनाओ लडनी का साथे साथ जद्यू सीटों की मांग भी कर रही है लेकिन जद्यू के तरफ से हाला कि इस बात की आधिकारिक घोशना नहीं की गई है साथे साथ आर सीपी सिंग का यह भी कहना है कि जद्यू कभी भी किसी से सीटे नहीं मांगता है ऐसे मैं अब देखना यह होगा कि जद्यू और भाजपा मिलाकर कितनी सीटों पर उत्तर प्रदेश में चुनाओ लडने वाली है जद्यू को कितनी सीटे मिलने वाली है पाकी वियाईपी पार्टी उत्तर प्रदेश में गच बंधन के अंदर नहीं बलकि अकेले निशाद समाज के लिए चुनाव लड़ने को तयार है और मुकेश सहनी ने इस बात को साफ कह दिया है कि वो कुल 165 सीचों पर चुनाव लड़ेंगे और साते साते 165 सीचों पर जी भाजपा के खिलाफ उतरते हुए नजर आ रहे हैं और उनका यह कहना है कि उन्हें दिल्ली तक जाना है और दिल्ली का रासा उत्तर प्रदेश से होकर ही गुजरता है तो वहीं जहां एक तरफ वियाईपी अकेले चुनाव लड़ने को तयार है उत्तर प्रदेश में तो द प्रदियू के तरफ से ये बड़ा बयान भी अब सामने आ चुका है अब इंतजार है भाजपा के तरफ से आधिकारिक घोशणा का सीटो के ऐलान का फुलाल के लिए इतना ही अनकाई अपडेट्स के लिए मैं आए साथ बने रहें न्यूस फौनेशन में नमस्का